Hello everyone, this is Payal Tiwari, welcome to my channel. हमारा जो फिफ्थ चैप्टर है IDEAS THATHAVEHELPEDMANKIND, यानी कुछ ऐसे विचार जिन्होंने मानव जाति की मदद की, जिसके राइटर हैं बर्ट्रेंड रुसेल। तो ये चैप्टर हम सिक्स्थ पैराग्राफ तक पढ़ चुके हैं पिछले वीडियो में। अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया जाएगा, उसमें जाकर आप देख लें। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो हमारा सेवेंथ पैराग्राफ है, has civilization taught us to be more friendly towards one another. Writer कह रहे हैं कि क्या हमारी सभ्यता ने हमें एक दूसरे के प्रति क्या किया है, फ्रेंडली बनाया है, यानी एक दूसरे के प्रति जो एक होता है फ्रैंक होना, एक दूसरे से दोस्ती करना, क्या हमारी सभ्यता ने हमें सिखाया है। The answer is easy. Writer कह रहे हैं कि इसका जो उत्तर है वो बहुत ही आसान है। रॉबिन्स, रॉबिन्स एक चिड़िया है, ब्रैकेट में दिया है the English not the American species, यानी अमेरिका में जो रॉबिन पाया जाता है वो नहीं, वो जो इंग्लिश यानी इंग्लैंड में जो रॉबिन्स पाए जाते हैं उसकी बात की जा रही है कि जो रॉबिन्स होता है, peck an elderly robin to death, यानी एक जो रॉबिन चिड़िया होती है वो एक बूढ़े रॉबिन को, यानी एक जो नई नई जो रॉबिन चिड़िया होते, होती है वो बूढ़े रॉबिन को चोंच मार मार के क्या करती है, उसकी जान ले लेती है, उसको मार देती है। वेयर एज, और जबकि men give an elderly man an old age pension, जबकि जो इंसान है, जो मनुष्य है इंग्लैंड का ही, तो देखिए मतलब एक ही कंट्री की बात की जा रही है, तो उसी कंट्री में जो चिड़िया है, यानी कहने का मतलब जानवर जो है वो क्या करता है, बूढ़े जानवरों को मार देता है। लेकिन जो इंसान है, जो एक, जो एक, अ, युवा है, जो एक युवा पर्सन है, युवा आदमी है, वो क्या करता है, एक बूढ़े इंसान को जब वो असहाय हो जाता है, कमाने योग्य नहीं होता है, तो उसे पेंशन देता है। Within the herd we are more friendly to each other than are many species of animals, यानी हमा-, हमारी जो बिरादरी है उसमें हम, हमारे जो बिरादरी के लोग हैं उनसे हम बहुत फ्रेंडली होते हैं, यानी जैसे जानवर रहते हैं उस तरह नहीं, जैसे जानवर जितना फ्रेंडली होते हैं अपने बिरादरी के प्रति, उससे कहीं ज़्यादा इंसान होता है, हम होते हैं। But in our attitude towards those outside the herd, लेकिन हमारा जो रवैया है, यानी बिरादरी के बाहर के लोगों के प्रति हमारा जो रवैया है, in spite of all that has been done by moralist and religious teachers, our emotions are, are as ferocious as those of any animal.
यानी देखिए क्या कहा जा रहा है कि हमारा जो हमारी बिरादरी के बाहर के लोगों के प्रति जो हमारा रवैया है, तो देखिए बहुत सारे मॉरलिस्ट ने यानी नैतिकवादियों ने और धर्म गुरुओं ने, रिलीजियस टीचर्स ने हमें बहुत समझाया है कि हमें हमेशा मैत्रीपूर्ण भावना रखनी चाहिए, चाहे ही वो पर्सन हमारे बिरादरी के बाहर का हो। लेकिन इतना समाने समझाने के बावजूद भी our emotions are as feroc ferocious as those of any animal. हमारा जो स्वभाव है बिरादरी के बाहर के लोगों के लिए मतलब जानवरों से अधिक क्रूर है। यानी एनिमल एनिमल के लिए जितना क्रूर नहीं होता है, उससे ज़्यादा इंसान जो है वो अपने बिरादरी के बाहर के लोगों के लिए क्या है, क्रूर है, क्रूर भावना रखता है। And our intelligence enables us to give them a scope which is denied to even the most savage beast. कह रहे हैं राइटर कि और हमारी जो बुद्धि है, हमारा जो दिमाग है, वो हमारी जो ये जो हमारी बदमाशी है, ये जो हमारी क्रूरता है, उसे और बढ़ावा देता है। इट मे बी होप्ड, यानी ऐसा आशा किया जा सकता है, थ्रू नॉट वेरी कॉन्फिडेंटली, यानी ऐसा आशा किया जा सकता है लेकिन आत्मविश्वास से नहीं कहा जा सकता है, that the more human attitude will in time come to prevail, कि आने वाले समय में ये जो हमारे जो ये जो दयालु एटीट्यूड है वो प्रचलित होगा। यानी कहने का मतलब है कि ये नहीं कहा जा सकता है विश्वा विश्वास के साथ, बस आशा किया जा सकता है कि आने वाले समय में इंसान जो है वो और दयालु भावना प्रकट करेगा, यानी और दयालु होगा। But so far the omens are not very propitious, कि मतलब हम आशा तो कर सकते हैं लेकिन अभी तक इसके संकेत कुछ खास नहीं हैं। यानी अभी जो हम देख रहे हैं इस दुनिया का हाल, इसके तो हमें क्या पता लग रहा है, हमें ऐसा लग रहा है कि आने वाला जो आने वाली जो पीढ़ी होगी वो और भी क्रूर होगी। जो बाहर के लोग हैं, हम लोग हमेशा सुनते हैं कि दूसरे देश की सेनाओं ने हमारे सेनाओं को मार गिराया या हमारे सेनाओं ने दूसरे देश की सेनाओं को मार गिराया। तो ये क्या है, ये क्रूरता ही है। यानी हमारे बिरादरी के जो बाहर हैं उनसे हम मैत्रीपूर्ण भावना नहीं रख पाते हैं। तो वही यहाँ कहा जा रहा है कि हम ये आशा तो कर सकते हैं पर विश्वास नहीं दिला सकते कि हाँ ऐसा वक्त आएगा जब ह्यूमन और भी ज़्यादा दयालु हो जाएगा। एट्थ पैराग्राफ पे चलते हैं। All these different elements must be borne in mind in considering that in considering what ideas have done most to help mankind. कह रहे हैं राइटर कि ये सारे जो एलिमेंट्स हैं, ये सारे तत्व हैं, ये सारे जो विचार हैं, ये हमारे दिमाग में अवश्य ही आने चाहिए अगर हम ये सोचते हैं कि किन किन बातों ने मानव जाति की सबसे ज़्यादा मदद की। The ideas with which we shall be concerned may be broadly divided into two kinds. यानी वह विचार जिससे हमें, यानी वो विचार जो हमारे दिमाग में आता है कि हाँ ये जो विचार है उसने मानव जाति की मदद की, तो ये सारे जो आइडियाज़ हैं उनको दो भागों में मुख्यतः बांटा गया है, ठीक है। तो हमारा जो पहला है the ideas with which we shall be concerned may be broadly divided into two kinds, those that contribute to knowledge and technique, यानी सबसे पहला वो विचार जो ज्ञान और तकनीक में योगदान देता है, and those are concerned with morals and politics, और वो जो नैतिकता और राजनीति से संबंधित है। I will treat first those that have to do with knowledge and technique, यानी राइटर कह रहे हैं कि पहले हम बात करेंगे उस विचार की जिसका ज्ञान और तकनीक से लेना देना है। देखिए उसके बाद राइटर कह रहे हैं the most important and difficult steps were taken before the dawn of history, यानी सबसे महत्वपूर्ण तथा कठिन कदम जो इतिहास के उदय से पहले लिया गया। At what stage language began is not known, यानी the the most important difficult steps were taken before the dawn of history. देखिए राइटर कह रहे हैं कि जो सबसे इम्पोर्टेंट और जो सबसे मुश्किल कदम था वो इतिहास के उदय के पहले लिया गया। At what stage language began is not known, जब भाषा का प्रचलन नहीं हुआ था, यानी तब हम लोग भाषा के बारे में कुछ नहीं जानते थे। But we may be pretty certain that it began very gradually, लेकिन ये निश्चित है कि जो भाषा का जो प्रचलन था, हम लोग भाषा के बारे में बहुत धीरे धीरे जानना शुरू किए होंगे। Without it it would have been very difficult to hand on from generation to generation the inventions and discoveries that were gradually made. यानी राइटर कह रहे हैं कि बिना भाषा के, यानी जब तक हम भाषा को नहीं जानते थे तब तक ये बहुत ही मुश्किल रहा होगा कि जो भी हमारे क्या है इन्वेंशंस हैं और डिस्कवरीज हैं, यानी जो भी हमारे खोज है, जो भी हमारे आविष्कार हैं, वो हम पीढ़ी पीढ़ी दर पीढ़ी उसे बढ़ाते चलें, तो वो बहुत ही स्लो प्रोसेस होगा उसका, जब तक भाषा का जो है वो उदय नहीं हुआ होगा। अब देखिए राइटर क्या कहते हैं टेंथ पैराग्राफ में, another great step which may have come either before or after the beginning of language was the utilization of fire. यानी राइटर कह रहे हैं कि और एक दूसरा चरण, एक दूसरा कदम जो शायद भाषा की शुरुआत से पहले या बाद में आया होगा, वो था आग का उपयोग, द यूटिलाइजेशन ऑफ फायर, आग का उपयोग।
I suppose that the first fire was chiefly used to keep away wild beast while our ancestors sleep. Writer कह रहे हैं कि मैं यह मानता हूँ कि सबसे पहले आग का प्रयोग तब किया गया होगा जब हमारे जो पूर्वज हैं वो सोते होंगे, तो वो क्या करते होंगे, आग जला के सोते होंगे ताकि जन जंगली जानवर और कीड़े मकोड़े उनसे दूर रहें। But the warmth must have been found agreeable. लेकिन वो जो गर्मी थी आग की वो अवश्य ही हमारे पूर्वजों को, मतलब पूर्वज उससे राज़ी थे, यानी वो बर्दाश्त कर सकते थे, तभी ना आग जला के रात को सोते होंगे। Presumably on some occasion a child got scolded for throwing the meat into the fire. कह रहे हैं राइटर कि अवश्य ही कोई ऐसा अवसर होगा जब, अवश्य ही ऐसा समय होगा, एक अवसर आया होगा जब किसी बच्चे को डांट पड़ी होगी मीट को आग में फेंकने की वजह से। यानी अवश्य ही ऐसा समय होगा कि जब किसी बच्चे ने मीग को, मीट को आग में फेंक दिया होगा और उसे बहुत डांट पड़ी होगी। But when it was taken out it was found to be much better. लेकिन जब उस मीट के पीस को निकाला गया होगा उस आग से तो वो टेस्ट में बहुत अच्छा लगा होगा पहले की वजह, पहले के मुकाबले। And so the long history of cookery began. और हो सकता है, और उसी व, क्या कहते हैं, उसी वक्त से जो खाना बनाने का जो प्रचलन है, ये जो लंबा इतिहास है खाना बनाने का, वो शुरू हुआ होगा। वही कह रहे हैं राइटर। चलते हैं एलेवेंथ पैराग्राफ पे। The taming of domestic animals, specially the cow and the sheep, must have made life much pleasanter and more secure. यानी घरेलू जो जानवरों का पालतू बनाना, यानी हमने जो जानवरों को पालतू बनाने लगे हमारे पूर्वज, विशेष रूप से गाय और भेड़, वो ज़रूर ही जीवन को सुखदायक और अधिक सुरक्षित बना दिया होगा। यानी जब हमारे जो पूर्वज हैं वो जानवरों को पालने लगे तो उनका जो लाइफ है वो सुखदायक हुआ होगा, क्योंकि मान लीजिए अगर वो खेती करते होंगे तो जानवरों से ही करा लेते होंगे, या सुरक्षित होते होंगे कि कोई जंगली जानवर आएगा तो हमारे पास भी जानवर है उनसे लड़ने के लिए, हमें बचाने के लिए। वही कहा जा रहा है। Some anthropologists have an attractive theory that the utility of domestic animal, animals was not foreseen, but the people attempted to tame whatever animal their religion taught them to worship. यानी कुछ मानव वैज्ञानिक जो हैं, एंथ्रोपोलॉजिस्ट मतलब मानव वैज्ञानिक के पास एक सिद्धांत है कि घरेलू जानवरों का प्रयोग पहले से नहीं होता था, यानी लोग पहले जानवर पालना नहीं जानते थे, लेकिन लोगों ने उन जानवरों को पालने का प्रयास किया होगा जो कोई जानवरों को उसके धर्म ने पूजा करने को बताया था। कहने का मतलब है कि लोग देखिए अपना अपना धर्म बना लिए थे, तो उनके धर्म के हिसाब से जो जानवर मतलब क्या कहते हैं, उनका धर्म जो जानवर बताता होगा वही वो लोग पालना पालना शुरू कर दिए होंगे, ठीक है। The tribes that worshipped lions and crocodiles died out, यानी वो झुंड, लोगों का वो समूह जिसने क्या किया होगा, वो जनजातियाँ जिन्होंने शेर और मगरमच्छों की पूजा की होगी वो तो मर गए होंगे। क्योंकि देखिए उस टाइम के जो लोग थे, हमारे जो पूर्वज थे होमोसेपियंस, वो उतना कुछ जानते तो नहीं थे। उन्होंने बस अपने से एक धारणा बनाई होगी कि हाँ हम इस जानवर की पूजा करेंगे, हमारा जो धर्म है वो इस जानवर की पूजा करने को बताता है। तो उन्हें ये तो पता नहीं था कि शेर हमें खा जाएगा या क्रोकोडाइल्स हमें खा जाएँगे। तो बस वो लोग अपने से मन गढ़ंत टाइप का पूजा करने लगे, किसके, लायंस की, क्रोकोडाइल्स की। तो जिन्होंने उसकी पूजा की तो शेर तो मार के खा गया उन लोग को। जानवर थोड़ी ना ये समझेगा कि ये हमारी पूजा कर रहे हैं। क्रोकोडाइल की जिन्होंने पूजा की वो भी मारे गए। While those to whom the cow or the sheep was a sacred animal prospered. तो वही राइटर कह रहे हैं कि जिन्होंने लायंस और क्रोकोडाइल की पूजा की वो तो मर गए क्योंकि वो जानवर उन्हें खा गया। While those to whom the cow or the sheep was sacred animal prospered. लेकिन जिन्होंने गाय की, भेड़ की पूजा की, उन्हें पाला, वो क्या हो गए, वो खुशकिस्मत निकले क्योंकि वो जानवर उनके काफ़ी उपयोग में आ सकते थे। आई लाइक दिस थ्योरी, यानी लेखक कह रहे हैं, राइटर कह रहे हैं बर्ट्रेंड रुसेल कि मुझे ये सिद्धांत अच्छा लगा, पसंद आया। And in the entire absence of evidence, यानी इसका कोई भी सबूत नहीं है। कहने का मतलब है कि ये जो सिद्धांत है कि लोग ये, ये कोई लायन पाला होगा, कोई क्रोकोडाइल, ये जो बस हम लोग माने हैं, इसका कोई सबूत तो है नहीं। फॉर और अगेंस्ट इट, यानी इसके ना ही पक्ष में कोई सबूत है, ना ही इसके अगेंस्ट कोई सबूत है, विपक्ष में कोई सबूत है। I feel a liberty to play with it, यानी इस सिद्धांत को मानने में मुझे बहुत ही आज़ादी महसूस हो रही है, क्योंकि क्या है, इसके पक्ष में भी कोई सबूत नहीं है और ना ही इसके विपक्ष में कोई सबूत नहीं है। अब देखिए आते हैं 12th पैराग्राफ पे। Even more important than, than the domestication of animals was the invention of agriculture. यानी राइटर कह रहे हैं कि जानवरों को पालने से भी ज़्यादा जो महत्वपूर्ण कार्य था वो था कृषि की खोज करना। Which however introduced bloodthirsty practices into religion that lasted for many centuries. यानी कि जो खूनी प्रथाओं को धर्म में लेकर आया, जो कई सदियों तक चलता रहा। Fertility rites tended to involve human sacrifice and cannibalism, यानी अच्छे फसल के लिए किए जाने वाले पूजा पाठ जो था उसके रीति रिवाज में मानव की बलि तथा नरभक्षण का रूप ले लिया। यानी देखिए इसके नेक्स्ट सेंटेंस हमें समझ में आएगा। Moloch would not help the corn to grow unless he was allowed to feast on the blood of children. देखिए अब ये अच्छे तरह से हमें समझ में आने वाला। देखिए लोग जो हैं वो हमारे पूर्वज वो कृषि के देवता मोलोक को मानते थे। वो समझते थे कि एक मोलोक नाम के भगवान हैं जो कृषि के देवता हैं। तो उन्हें लगता था कि वो तब तक फसल नहीं उगाएँगे जब तक उन्हें बलि नहीं दी जाएगी, जब तक वो बच्चे का खून नहीं पिएंगे। यानी बहुत सारी मतलब एक होता है ना कि बुरा कंसेप्शन बना लेना मन में, यानी लोग ऐसा सोचते थे। और शुरू शुरू जब वो लोग कृषि के बारे में जानते थे, खेती के बारे में जाने थे, तो वो लोग बलि दिया करते थे बच्चे की। A similar opinion was adopted by the evangelicals of Manchester in the early days of industrialism when they kept six-year-old children working 12 to 14 hours a day in condition that, uh, uh, that caused most of them to die. यानी एक ऐसा ही जो क्या कहते हैं, ऐसी ही घटना हुई थी, यानी जो इंडस्ट्रियलिज्म का जो शुरुआती दिन था, यानी उद्योगवाद के जो शुरुआती दिन थे, उनमें मैनचेस्टर के इवाजेनलिकल्स यानी ईसाई धर्म का एक पंथ जो था द्वारा इसी तरह की ख्याल को अपनाया गया था, जब वे छः वर्षीय बच्चों को दिन में बारह से चौदह घंटे काम कराते थे। इन हालात के कारण उनमें से अधिकतर को मरना पड़ता। यानी वो लोग क्या किए थे, मैनचेस्टर के लोग वो क्या किए थे कि बच्चे को यानी छः साल के बच्चे को दिन में बारह से चौदह घंटे काम कराते थे, जिसकी वजह से बहुत सारे बच्चे जो हैं वो मर जाते थे। It has now been discovered that grain will grow and cotton goods can be manufactured. यानी राइटर कह रहे हैं कि अब यह पता चल गया है कि अनाज बढ़ेगा और कपास यानी कॉटन के सामान का निर्माण किया जाएगा। यानी शिशुओं जो बच्चे हैं उनकी जो खून की जो दरिया है उसको बहाए बिना। यानी अब न हम ये जान गए हैं कि कृषि करने के लिए खाद्य पदार्थ ज़रूरी है, कुछ जो इंसेक्टिसाइड पेस्टिसाइड जो होते हैं वो ज़रूरी है। तो वही राइटर कह रहे हैं without being watered by the blood of infants, यानी मासूमों, अब हमें ये पता चला है कि मासूमों के खून को बहाए बिना जो अनाज है वो उग सकते हैं, कॉटन के जो सामान है वो बन सकते हैं। In the case of grain the discovery took thousands of years.
राइटर कह रहे हैं कि जब अनाज की जो बात है तो अनाज की खोज में क्या हुए, हजारों साल लग गए। यानी जब शुरू शुरू में अनाज की खोजी हुई, जब खोज हुआ उसका, तो उसमें हजारों साल लग गए। In the case of the cotton goods hardly a century. लेकिन जब कॉटन का खोज हुई, जब कपास की खोज हुई, तो उसमें मुश्किल से एक शताब्दी लगा, यानी सौ साल लगे। So perhaps there is some evidence of progress in the world. इसलिए शायद क्या है हमारे इस दुनिया में यानी प्रोग्रेस के कुछ एविडेंस, सबूत हैं। यानी ये सबूत इससे मिलता है क्योंकि क्या कहते हैं, जो ग्रेन है, जो अनाज की खेती में क्या लगा, हजारों साल लगे, लेकिन उसके बाद जब कपास की खे की खोज हुई तो उसमें मुश्किल से एक शताब्दी लगी, यानी सौ साल लगे। तो हम ये कह सकते हैं इसके बिना पे कि हमारा जो वर्ल्ड है, हमारी जो दुनिया है, वो क्या हो रही है, प्रोग्रेस कर रही है, आगे बढ़ रही है। चलते हैं थर्टींथ पैराग्राफ पे। The last of the great prehistoric invention was the art of writing. यानी जो हमारी जो महान जो पूर्व ऐतिहासिक आविष्कारों में से अंतिम जो है वो था आर्ट ऑफ राइटिंग। यानी हम अपने इतिहास में जितने भी खोज किए हैं उसमें से एक बहुत ही महान खोज है आर्ट ऑफ राइटिंग, यानी लिखने की जो कला है, which was indeed a prerequisite of history, यानी जो वास्तव में इतिहास का आधार है। यानी लिखना जो है, लिखने की जो कला है वो इतिहास का आधार है, क्योंकि उस वक्त ये सारी चीज़ें लिखे गई, देखिएगा कहीं पत्थर पे, स्तूप पे बातें लिखी गई हैं, तभी तो हमें आज पता चल रहा है कि हाँ ऐसा हुआ था, हमारे पूर्वज ऐसे रहे होंगे। तो कुछ तो सबूत मिलता है लिखने की कला के वजह से। Writing, like speech, developed gradually and in the form of pictures designed to convey a message. It was probably as old as speech, but from picture to syllable writing and thence to the alphabet was a very slow evolution. यानी राइटर कह रहे हैं कि लिखने जैसे भाषा यानी धीरे धीरे वजूद में आई होगी, यानी जो लोग पहले भाषा जाने फिर उसे लिखना जाने, तो वो धीरे धीरे वजूद में आया, धीरे धीरे हम उसके उसको जानने लगे। और जो चित्र द्वारा अपने बात को कहने की जो कला है वो उतनी ही पुरानी है जितनी भाषा। यानी जब हम भाषा जाने उस तब उसको मतलब चित्र बना के इंडिकेट करना जाने कि एक चित्र बना के दिखाएं कि हाँ ये है, मतलब चित्र जो है वो भाषा का ही एक रूप हम कह सकते हैं कि अपने बात को प्रकट करने का ही एक जरिया था।
तो वही राइटर कह रहे हैं कि जितना भाषा पुराना है, पुरानी है, उतनी ही क्या है, चित्रकला पुरानी है। लेकिन चित्र लेखन से चिन्ह लेखन और वहाँ से वर्ण लेखन जिसकी विकास बड़ी धीमी थी। यानी चित्र लेखन से चिन्ह लेखन, यानी जब हम लोग वर्ण के बारे में जाने, ठीक है, यानी पहले हम भाषा जाने, चित्र बनाना जाने, लिखना जाने, उसके बाद हम धीरे धीरे व्याकरण की ओर बढ़े, वर्ण लेखन, ये सब बातें जब हम जानने लगे तो इसमें काफ़ी लंबा टाइम लगा। यानी ये जो प्रोसेस था वो बहुत स्लो था, धीरे धीरे हम इन सब बातों को जानने लगे। देखिए हमारा जो लास्ट लाइन है, in China the last step was never taken, लेकिन चीन में जो अंतिम चरण था वर्ण लेखन का वो कभी अपनाया नहीं गया। यानी आज भी चीन भाषा में वर्णमाला नहीं है। यानी चाइना जो है उसके, उसका जो लैंग्वेज है उसमें अब तक वर्णमाला नहीं है। तो चलिए आई होप कि आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम इसका ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव ये सारे क्वेश्चंस करेंगे। So thanks everyone for watching this video.